Hello friends, Kasni fashion में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज कुछ टिप्स के साथ आपके पास आई हूँ, तो जिसमें इस पर्ल को किस तरीके से हम लगा सकते हैं और कितने तरह से लगा सकते हैं वो मैं आपको शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, जो व्यूअर्स नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद।
फ्रेंड्स, जब हमें इस तरीके के लेस को हाईलाइट करना होता है तो हम इसमें पर्ल लगाते हैं या फिर अपने इच्छा के अनुसार इसमें पर्ल लगाते हैं या फिर इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए इसमें पर्ल लगाते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इसको पर्ल लगाने का सबसे आसान तरीका हम सुई और धागे से लगाते हैं। ये देखिए, सुई और धागे से इसमें भी लगाया गया है। लेकिन फ्रेंड्स, इसका और भी एक तरीका है जो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। वो तरीका है कि आप इस फैब्रिक ग्लू से भी लगा सकते हैं। फैब्रिक ग्लू एक ऐसा ही ऑप्शन है जिससे आप सेम डे आप टेलर को दिए बिना या फिर मेहनत किए बिना इसे जिस दिन आपको यूज़ करना हो उस दिन भी आप लगा के आराम से पार्टी में या फिर कहीं भी जहाँ भी आपको जाना हो आप जा सकती हैं। तो फ्रेंड्स, आइए हम बताते हैं कि इसे लगाना कितना आसान है और कितने देर में ये रेडी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, हम यहाँ पे इस फ्लावर के बीच में ग्लू लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से। हमने इसमें जितने फ्लावर बनाए थे उसमें इकट्ठे में एक साथ ग्लू लगा लिया है, जो भी लेस हमने लगाया था। इसको बिल्कुल गीला रहते हुए पर्ल ना लगाएं, इसे हल्का सा सूखने दें। और सूखने के लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस तरीके से एक साथ सब में ग्लू लगा लेंगे तो वो जब तक आप पर्ल लगाएंगे वो अपना जितना ड्राइनेस चाहिए वो ले चुका रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये मैंने लगा दिया फैब्रिक ग्लू। अब मैं इसे बंद करके रखती हूँ। अब मैं यहाँ से इस चिमटी के सहारे एक एक पर्ल लूँगी और पर्ल लेके इस ग्लू पर बैठाते जाऊँगी। आप चाहे तो हाथ का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये ज़्यादा गीला रहने पर इधर-उधर स्लिप करता है, इसीलिए इसे हल्का सा ड्राई होने दें। और जब तक आप हर फ्लावर में लगाएंगे तब तक ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा। ये बस इसको इस तरीके से चिपका दें।
जब तक ये सूख कर तैयार होगा, इसका गम जो है ट्रांसपेरेंट हो चुका होता है और ये आराम से आपका फ्लावर रेडी हो जाता है वेयर करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही आसानी से ये लग गया। आप चाहे तो हाथ से भी लगा सकते हैं। ये हाफ पर्ल है जो कि इसके साथ जॉइंट है, तो मैं इसे निकाल दूंगी। हल्का सा इसे प्रेस कर दीजिए, बिल्कुल हल्का सा। और अगर आप चाहती हैं कि और भी जल्दी ये हो तो ये हल्का सा ग्लू आप अपने चिमटी में लगा लें यूं, और इसे पर्ल में इस तरीके से टच करिए, इस तरीके से। ये देखिए ये चिमटी में पर्ल आपके आ गया है। ये देखिए, अब इसे लाकर सीधा आप यहाँ प्लेस कर दीजिए। अब प्लेस करके इसे हल्का सा प्रेस कर दीजिए, बस। अभी भी आपके चिमटी में ये ग्लू हल्का सा लगा हुआ है, तो आप इसे ले जाइए, इस पर्ल में टच करिए, यहाँ लाकर आप फिर से इसे लगा दीजिए और हल्का सा इसे प्रेस कर दीजिए। आपका ग्लू जो है वो हल्का सूख गया है, अब ये इधर उधर स्लिप नहीं करेगा। अब ये लास्ट के इधर दो बचे हैं, अभी भी हमारे चिमटी में ये देखिए ग्लू लगा हुआ है और इसे हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे। इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे। इसे हम फिर यहाँ पे इस तरीके से एक पर्ल उठा लेंगे। इससे आपकी मेहनत बिल्कुल, टाइम तो बिल्कुल आप देखिए, मैं लाइव रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, मैंने इसमें बिल्कुल भी ब्रेक नहीं किया है। और ये देखिए, देखते देखते मेरा पर्ल मेरे इस लेस में आराम से लग गया। जबकि स्टिच करने में इसमें कितना टाइम लगता है ये आपको भी आइडिया होगा, और ना हो तो मेरे पिछले वीडियो में जब मैंने ये कुर्ती बनाई थी उसका वीडियो मैंने पोस्ट किया हुआ है, आप उसमें जाकर देख सकते हैं। एक साथ दो पर्ल आ गए तो मैंने एक साथ दोनों फ्लावर में इसे प्लेस कर दिया।
और ये एक लास्ट मैंने इसे यहाँ प्लेस कर दिया। अब देखिए फ्रेंड्स, अब ये किस तरीके से बिल्कुल आपके एक एक फ्लावर में एक एक पर्ल लग गए और पूरा आपका ड्रेस जो है हाईलाइट हो गया। ये जो बिल्कुल एक ही कलर का लग रहा था पसंद आते हैं, जो कि आपके टाइम और पैसे दोनों को बचाते हैं, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के बाद लाइक और शेयर भी करिए अपने फ्रेंड्स एंड अपने रिलेटिव्स के साथ। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने ये जाली वाला लेस भी लगाना सिखाया था, जिससे आप हाइट बढ़ा सकती हैं अपने छोटे। तो ये समर का एक प्लस पॉइंट भी रहा कि हमारा ये जो पर्ल है वो मुश्किल से 10 मिनट के अंदर ड्राई हो गया है। ये देखिए, और जहाँ जहाँ अच्छे से ड्राई हुआ है वहाँ वहाँ ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया है इसका गम, और ये चिपक भी गया है जो हिलाने से भी नहीं निकल रहा, और ये निकलेगा भी नहीं क्योंकि ये इतनी आसानी से नहीं निकलते। इसे ड्राई होने में अभी और 5-10 मिनट लगेंगे। इट मीन्स आपका 10 मिनट के अंदर पूरा पर्ल सही से रेडी हो जाता है और आप इसे 10 मिनट से 15 मिनट तक सुखाने के बाद बिल्कुल पहन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे 10 से 15 मिनट समर में हवा में ज़रूर सुखा दीजिए, धूप में सुखाना चाहें धूप में सुखा दीजिए, लेकिन इतना कम समय आपकी स्टिचिंग तो नहीं लेगी, स्टिचिंग काफ़ी समय ले लेगी। तो ये नाइस आइडिया के साथ मैं वीडियो अब ख़त्म करती हूँ। लाती हूँ मैं आपके साथ बहुत सारे टिप्स, तो आप सब्सक्राइब करिए और लीजिए टिप्स का फ़ायदा। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।